नमस्कार, आप देख रहे हैं city halchal आपकी आवाज। आइए आपको अवगत कराते हैं आज की ताजा खबरों से।
जनपद में अपराध की रोकथाम, लूट, चोरी व नाकाबाजी की घटनाओं पर अंकुश लगाने हेतु चलाए जा रहे हैं। अभियान के क्रम में आज नगीना थाना देहात पुलिस को संदिग्ध वाहन चेकिंग के दौरान मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई कि ग्राम परमावाला की ओर से थाना नगीना देहात पर पंजीकृत मुकदमा में वंचित पच्चीस हजार रुपये का इनामी हिस्ट्री शीटर अभियुक्त शहजाद उर्फ मैगी अपने एक अन्य साथी के साथ मोटरसाइकिल से कोई गंभीर घटना घटित करने की फिराक में थे। पूर्वी गंग नहर वाली सड़क के कोटद्वार रोड की तरफ आ रहा है। सूचना पर ग्राम टांडा में दास के जंगल में पूर्वी गंग नहर पर बने दाम पर थाना नगीना देहात पुलिस टीम द्वारा मोटरसाइकिल पर आ रहे हैं। दोनों व्यक्तियों को रोकने का प्रयास किया। दोनों बदमाशों ने मोटरसाइकिल पर आ रहे हैं। उन्हें पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो वह मोटरसाइकिल राजवाड़े से बनी पुलिया से टकरा गई और दोनों बदमाश पुलिस पार्टी पर जान से मारने की नीयत से फायर करने लगे। पुलिस पार्टी ने आत्मरक्षा जवाबी फायरिंग की, जिसमें एक बदमाश के दाहिने पैर तथा दूसरे बदमाश के बाएं पैर में गोली लगी, जिनको घायल अवस्था में गिरफ्तार किया गया। अभियुक्त के कब्जे से दो अवैध तमंचे 315 बार में तीन खोखा व कर जिंदा कत्तोश बरामद हुए। मोटरसाइकिल स्प्लेंडर प्लस जिसके जानवर काटने के उपकरण रखे हुए थे। बरामद हुए अभियुक्त की गिरफ्तारी की कार्रवाई के दौरान मुख्य आरक्षी अमित के गिर जाने से हाथ एवं पर में चोट आई। मुख्य आरक्षी को उपचार हेतु नगीना भेजा गया। गिरफ्तार अभियुक्त गणों को सीएससी नगीना में प्राथमिक उपचार के दौरान 108 एम्बुलेंस से जिला स्टॉल बिजनौर भर्ती किया गया। इस संबंध में थाना नगीना देहात पर अभियोग पंजीकरण किया गया।